अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम बनाने जा रहे हैं वेज पुलाव। तो वेज पुलाव कुकर में तो झटपट और वेज पुलाव कितना आसानी से बन सकता है। अच्छा ये मैंने ज़्यादा नहीं लिया है, पचास पचास ग्राम मतलब सब अलग अलग क्वांटिटी में लिया है। पहले तो अभी तेल दो चम्मच डालेंगे, गरम मसाला मेरी उतनी ही क्वांटिटी रहेगी, जो कि मैं पाँच लवंग लेती हूँ, दालचीनी के दो तीन टुकड़े, इलायची भी पाँच लूँगी और काली मिरी भी पाँच लूँगी, देखिए इस तरीके से। और उसके बाद में फिर मैं तीन से चार आप है ना मीडियम साइज़ के कांदे काट लीजिए अच्छे खासे, क्योंकि क्या होता है मतलब मैं कांदों की वजह से ना उसमें टेस्ट अच्छा आता है, इस वजह से। तो ये जैसे ही फ्राई हो जाएगा, ये सारी चीज़ें तेल में आप डाल दोगे और तेल गर्म हो जाएगा तो आप कांदा डाल दीजिए। मैं ना बारीक आँच पे रखी थी तो इसकी वजह से जल्दी जल्दी गर्म नहीं हो रहा है। रीज़न ये कि थोड़ा चीज़ें चेक करके भी लेनी होती है। और मैंने ना वेज बनाते वक्त भी मतलब साफ़ करते वक्त भी वो वीडियो लिया था। कभी कभी हैंग हो जाता है, कभी वीडियो होता ही नहीं या होगा तो इसमें दिखता नहीं है, ये सारी प्रॉब्लम्स आती है। तो क्योंकि गरम मसाला डालने के बाद मैं इसमें डालूँगी कांदा। तो तीन से चार अच्छे मीडियम साइज़ के कांदे लीजिए। कांदे वैसे भी बहुत महँगे हुए हैं तो आप तो ज़्यादा लीजिए, कम लीजिए, आपके हिसाब से लीजिए। तो मैंने ये चॉप करके रख दिया था तो इस तरीके से। तो हमेशा मैंने बताया है कि कांदा हमेशा आधा हो जाता है। तो ये पिंक हुए तक मैं इसको फ्राई करूँगी बहुत अच्छे से। और झट और ये चावल है, ये चावल मेरे पाव किलो है। ये गाजर है मेरी एक और ये ये पचास ग्राम है। बटाटा मीडियम साइज़ का एक है, पाव किलो मेरे वटाने हैं। तो इस तरीके से। और टमाटर एक है मेरा। और थोड़ा सा हरा मसाला तीन से चार चम्मच मीडियम साइज़ के चम्मच में डालूँगी। तो देखिए कांदा मैंने फ्राई कर लिया और इसको बहुत अच्छे से हिलाया। ये कुकर में झटपट इसके लिए बनता है क्या आपको बार बार एक तो पानी की क्वांटिटी आपको पता है चावल की, उससे तो उतना ही आपको थोड़ा सा ज़्यादा पानी, आधा गिलास पानी ज़्यादा डालना है क्योंकि भाजी भी वेजिटेबल पकना है इस वजह से। और कुकर में ये है कि आपको बार बार हाथ घुमाने की डेगची के जैसी ज़रूरत नहीं है, आप सब चीज़ें डाल दीजिए, आराम से आपकी तीन सीटी में सारी चीज़ें पक जाती है। तो ये एक उसका फ़ायदा होता है कि हम झटपट कुकर में तीन सीटी से हमारा जो वेज पुलाव है बहुत इजी और बहुत अच्छे तरीके से पक जाता है और खाने में इतना टेस्टी और लज़्ज़तदार बनता है कि होटल जैसा ही बनेगा। मगर बस होता है ना कि एक इंसान का दिल साफ़ होना चाहिए और हाथों में आपके लज्जत होना चाहिए। सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आपका दिल साफ़ होना चाहिए खिलाने वाले के लिए। तो देखिए कांदे मैंने तीन से चार कांदे काट लिए थे, उसमें डाल दिया था। पिंक हुए तक मैंने उसको फ्राई होने दिया और ये फास्ट है आँच है, उसके ऊपर मैंने टमाटर डाल दिया। अब टमाटर मैं घुमाऊँगी नहीं, रीज़न ये क्या है ना वो पकेगा कांदा तो थोड़ा पिंक हुए तक वो अपने आप पकेगा। तो उसके ऊपर मैंने डाल दिया गाजर। गाजर डालने के बाद फिर उसके ऊपर डालूँगी मैं फ्लावर। देखिए गाजर डाल रही हूँ तो और बारीक अच्छे चॉप किए। तो ये क्या, और है ना फ्लावर को हमेशा थोड़ा देखिए मीडियम साइज़ का करना। वह ना को मतलब कैसा घर में थोड़ा वेज खाने से कतराते तो इस तरीके से खिलाने का तरीका है। तो पचास ग्राम ही खाली फ्लावर था और पचास ग्राम गाजर था, एक मीडियम साइज़ का बड़ा बटाटा था, देखिए जो मैंने अभी डाली हूँ। और मैं कोई भी कुकर में हाल चाल नहीं कर रही हूँ। वेज है ना, भाजी है ना, बहुत सॉफ्ट होती है, फटाक से पक जाती है। तो आप इसमें अगर कुछ भी हाल चाल करेंगे तो आपका जो भी मतलब जितना किया कराया है सब पानी में फिर तो टूट जाता है और सारी चीज़ें अस्त व्यस्त हो जाती है। हाँ, डेगची में पकाते तो ठीक है, कुकर में बनाते तो बहुत ख्याल से और अच्छे से बनाइए और सच में बहुत टेस्टी और लज़्ज़तदार बनता है। और मसालों पे थोड़ा अपना ध्यान रखना। तो देखिए क्योंकि वटाने डालिए बटाटे के बाद और थोड़ा सा बचा था वो गाजर भी डाला। इसका हमेशा ध्यान रखना कि आपके घर के हिसाब से आप मसाले इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि हम हमारे घर के हिसाब से मसाले इस्तेमाल करते हैं। क्वांटिटी भले ही हम इतनी उतनी दिखाते हैं, हमारे जितना भी चीज़ें हैं उस हिसाब से, तो आपको आपके हिसाब से, आपके घर के हिसाब से मसालों का इस्तेमाल करना है। तो ये तरीका हो गया। अभी मैंने वटाने भी डाल दिए, मैंने चम्मच ज़रा भी नहीं मारा है, आप ज़रा अच्छे से देख लीजिए, ध्यान दीजिए। अब मैंने डाली चावल। अच्छा, ये चावल है ज़ीरा राइस होता है जो पुलाव, ज़ीरा राइस यानी कोलम बोल सकते हैं आप, ये सब चीज़ें डाल सकते हैं। बासमती मैंने इसमें नहीं डाला है, ये ज़ीरा राइस है हमारा। उसके बाद में और ये पाव किलो है। अब बचेले बटाने भी मैंने ऊपर से डाल दिए हैं। उसके बाद में देखिए मैंने पाउना चम्मच इस भर के नमक डाला है, नमक भी मैंने अभी डाल दिया। उसके बाद में आधा चम्मच मैंने हल्दी डाल दी, आधा चम्मच, दो चम्मच मैं धनिया पाउडर डालूँगी, क्योंकि वो धनिया पाउडर काम करता है। दो से तीन चम्मच डाले मैंने। उसके बाद में मैं डालूँगी आधा चम्मच कश, ये लाल तीखा डालूँगी और आधा चम्मच कश्मीरी डालूँगी। तो आप आगे पीछे दोनों में से कोई भी डाल दीजिए आधा चम्मच, और फिर बाद में गरम मसाला आधा चम्मच डालूँगी। इसके बाद में देखिए ये एक चम्मच मैंने डाला हरा मसाला, तो आपको जितना तीखा चाहिए उतना डालिए। मैंने तीन से चार चम्मच इसमें डाली हूँ और ये छोटे चम्मच है जो मैंने नमक को लिया था ना, वो साइज़ के चम्मच है ये। वो चम्मच अलग है, ये चम्मच अलग है, साइज़ मगर वही है। तो वो चार छोटे चम्मच। अच्छा, मैंने कोतमीर भी अभी डाल दी हूँ क्योंकि मैंने अभी पानी नहीं डाला। अच्छा, ये पाव किलो मैंने चावल है ना, तो मैं इसमें पानी सिर्फ दो ग्लास ही डालूँगी। अभी सब मैंने घुमा दिया।
अभी घुमाया है, सारी चीज़ें एक साथ डाल के, क्योंकि कांदा पहले बघार में डाला था। अब सब घुमा दिया, अब मैं गिलास भर के पानी डालूँगी इसमें। तो इसमें पाव किलो चावल में मेरे सिर्फ़ दो गिलास ही पानी जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, इसका ध्यान रखना। और देखिए मैंने कोई भी चीज़ को तोड़ा फोड़ा नहीं है, मेरे वेजिटेबल सारे के सारे अक्के हैं। अब मैंने दो गिलास पानी इसमें डाल दिया और इसको अच्छे से घुमा दिया। कुकर फास्ट कर रखूँगी और फटक से इसका कुकर का ढक्कन में लगा दूँगी। ज़ीरा मैं भूल गई थी तो अभी मैंने डाला। तो चीज़ें ना याद रख के ये सारी चीज़ें डाला कीजिए। ये चीज़ें ऐसी ही है कि हमको सारी चीज़ें याद रख के डालना है। अच्छा वेजिटेबल में और आप ऐड कर सकते हैं इसमें, आपको जो भी ऐड करना है। तो आप वेजिटेबल में आपको जो जो पसंद है वो आप ऐड कीजिए, आपको अच्छा लगेगा खाने के लिए। वेजिटेबल और अगर आपको कुछ और चाहिए तो उसमें ऐड कीजिए और उसको इस तरीके से मिक्स कर दीजिए। और कुकर का दो ग्लास मैंने पानी डाला था, पाव किलो चावल था, ज़ीरा राइस कोलम का मेरा, इसके लिए मैंने दो ग्लास पानी डाला था और मैंने ये इस तरीके से तीन सीटी मार दी हूँ। तो ये हो जाएगा मेरा पुलाव रेडी खाने के लिए। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करते रहना। पुलाव बहुत टेस्टी और लज़्ज़तदार, बहुत टेस्टी और लज़्ज़तदार बना था, खाने के लिए बहुत मज़ा आया खाने के लिए। रीज़न ये कि बनाने का तरीका अगर आपका सही हो तो आपका पुलाव, आपकी सारी चीज़ें अच्छी बनेंगी। और पहले तो बिस्मिल्लाह बोल के सारी चीज़ें बना दिया कीजिए। दूसरी बात, आपका दिल साफ़ होना चाहिए। आप किसी को भी खाना खिलाओ, आपके मेहमानों को खिलाओ, घर वालों को खिलाओ, क्योंकि दिल साफ़ रहेगा तभी आपका खाना अच्छा बनेगा। और आपका आपकी नीयत भी होनी चाहिए। कभी-कभी कुछ लोगों की नीयत होती नहीं है खाना खिलाने की, साफ़ दिल होता नहीं है, तो वो चीज़ें अच्छी भी नहीं बनती। क्योंकि कैसा है मालूम है, इसमें दुआएँ, दुआओं का बहुत असर होता है। तो देखिए मैंने कुचुम्बर भी बना दिया था, कांदा है, दही है, ककड़ी है और टमाटर है, और नमक भी मैंने डाल के सब रेडी करके रख दिया था। और इसमें आप पापड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अचार का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर गरम-गरम था तो वो ये कुचुम्बर के साथ हमारा हो ही गया और बहुत ही टेस्टी बना था। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करते रहना। और मैंने बोला ना, जब भी हम खाना पकाते हैं और जो खाने वाला होता है वो सच में बहुत दुआएं देता है ना, तभी जाके हमारा खाना अच्छा बनता है। तो ये रीज़न होता है क्या, जो लोग खाना पकाते हैं हम बोलते हैं उनके हाथों में लज्जत होती है, जो कुछ लोगों के हाथों में लज्जत होती है, तो यही रीज़न होता है कि साफ़ दिल से खाना पका के साफ़ दिल से खाना खिलाने वालों के नेक दिल भी होना बहुत ज़रूरी है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना और जिन लोगों की मेरे साथ दुआएं हैं इसी तरह दुआएं बरकरार रखना, क्योंकि खाना हमेशा प्यार मोहब्बत से खिलाया जाता है तो प्यार मोहब्बत से ही इस तरीके से खिलाते रहूँगी। और लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करते रहना और बहुत दुआएँ देना मुझे भी और मेरे खाने वालों के लिए भी, क्योंकि रीज़न ये होता है कि पकाने वाला तो होता है, खाने वाले भी होनी चाहिए। तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करते रहना। माशाल्लाह, पुलाव बहुत टेस्टी और लज़्ज़तदार बना था। तो आस पड़ोसियों को भी देना और मेहमानों को भी खिलाना और कोई चीज़ कभी छुपाना नहीं। अच्छी अच्छी चीज़ें बनाइए, खाइए, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you, bye bye.